नमस्कार फ्रेंड्स, आप सभी का एक बार फिर से एजुकेशनल चैनल में स्वागत है। और आज की वीडियो में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं Ancient University Vikramshila के ऊपर, यानी कि प्राचीन विश्वविद्यालय विक्रमशिला आज की वीडियो का विषय है। और इससे जुड़ा हुआ हर एक महत्वपूर्ण बिंदुओं पे आज की वीडियो में डिस्कस होगा, ताकि आपके यूजीसी नेट पेपर वन के एग्जाम में इससे जुड़ा हुआ कोई भी क्वेश्चन पूछे तो आप उसका सही जवाब दे सकें। साथ ही साथ अदर कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो आपके होते हैं उसमें भी इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन पूछ सकता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का विषय विक्रमशिला विश्वविद्यालय। तो देखिए, सबसे पहले आपको बता रहे हैं हम कि इस विश्वविद्यालय के बारे में सबसे पहले किसने बताया। तो देखिए, राहुल सांकृत्यायन जो हैं इस प्राचीन विश्वविद्यालय के बारे में वो बताते हैं। उन्होंने संभावना लगाया कि सुल्तानगंज नामक स्थान पे यह प्राचीन विश्वविद्यालय हो सकता है, पर उस समय अंग्रेजों का शासनकाल था तो उन्होंने इसमें कोई भी इंटरेस्ट नहीं दिखाया। उसके उपरांत जब भारत आज़ाद हो गया, उसके काफ़ी लंबे समय बाद नाइनटीन एटी सिक्स, उन्नीस सौ छियासी के आसपास भारतीय पुरातत्व विभाग ने प्राचीन विश्वविद्यालय विक्रमशिला के खंडहरों को खोदना शुरू किया। तो ये था थोड़ा सा इंट्रो। अब चलते हैं मेन पॉइंट के ऊपर। तो देखिए, इसको किसने बनवाया था? सबसे पहले आपको बता दें कि इस विश्वविद्यालय की स्थापना पाल वंश के शासक धर्मपाल ने कराया था। पाल वंश के शासक धर्मपाल ने कराया था और इनका शासनकाल था सात सौ तिरासी से आठ सौ बीस ईस्वी के मध्य। इसी के मध्य में इन्होंने इस विश्वविद्यालय की स्थापना कराई। और प्राचीन समय में आप देखेंगे तो तीन फेमस बुद्धिस्ट यानी बौद्ध शिक्षा के फेमस केंद्र थे। आपका पहला देखेंगे तो आपका नालंदा हो गया, उसके बाद आप देखेंगे ओदंतपुरी हो गया। तो नालंदा ओदंतपुरी के साथ एक आपका फेमस बुद्धिस्ट एजुकेशन का सेंटर था, वो था आपका विक्रमशिला। तो कहीं पे एग्जाम में अगर पूछ लिया जाए कि बुद्धिस्ट एजुकेशन का केंद्र कौन सा है और ऑप्शन में अगर आपका दिखे विक्रमशिला तो फटाक से आंसर दीजिएगा। अब बातें करते हैं आगे। तो देखिए, आठवीं शताब्दी के अंत, आठवीं शताब्दी का अंत का समय था और नवीं शताब्दी नाइन्थ सेंचुरी का स्टार्टिंग का पीरियड था, काल था। उसी के दौरान इस विश्वविद्यालय की स्थापना कराई गई थी। और आपको बता दें कि ग्यारह सौ तिरानवे यानी कि बारहवीं शताब्दी में बख्तियार खिलजी ने जो बौद्ध धर्म के अदर एजुकेशन के सेंटर थे उसको नष्ट किया। उसी के साथ साथ VIKRAMSHILA को भी नष्ट करने का काम बख्तियार खिलजी ने किया था। आपको बता दें कि नष्ट होने के पहले इस विश्वविद्यालय ने 400 वर्ष यानी 400 शताब्दियों तक देखें तो बहुत ही समृद्धशीलता के साथ शिक्षा देने का काम किया था। और VIKRAMSHILA विश्वविद्यालय जो था यह बौद्ध देखें तो लोगों के फेमस देखें केंद्रों के साथ साथ तिब्बती लोगों के शिक्षा का बहुत ही आकर्षित केंद्र हुआ करता था। और आपको बता दें कि और वर्तमान समय में आपके बिहार के भागलपुर जिले के अंतीचक गांव के पास यह विश्वविद्यालय का साइट जो है वो उपस्थित है। और यहाँ के देखें तो फेमस विद्वान का एक नाम आता है, वो थे दीपंकर आपके अतीश। दीपंकर अतीश का नाम बहुत फेमस है, जिन्होंने 200 ग्रंथों की रचना की और यहाँ पे उन्होंने शिक्षण का कार्य किया। और यहाँ के फेमस अगर विद्वानों की आप नाम देखेंगे तो कई नाम हैं, जैसे कि आपके दीपंकर है, अभयंकर है, विरोचन है, ज्ञानपद है, बुद्ध हैं, जेतरी आपके रत्नाकर हैं, शांति ज्ञानश्री मिश्र हैं, रत्न वज्र हैं। तो ये यहाँ के फेमस विद्वानों के नाम हो गए। और यहाँ बताया जाता है लगभग 160 विहार यहाँ पे उपलब्ध थे, यानी यह विश्वविद्यालय 160 विहारों के माध्यम से रन करता था। और जहाँ पे कहा जाए तो विशाल शालाएं यानी कि कमरे हुआ करते थे। और 12वीं शताब्दी में यहाँ बताया जाता है लगभग 3000 शिक्षक, 12वीं शताब्दी के अंत तक यहाँ पे 3000 शिक्षक और कहा जाता है कि इसके 3 गुना यहाँ पे छात्र हुआ करते थे। और आपको बता दें कि विश्वविद्यालय के 6 भिक्षुओं के एक मंडल के माध्यम से विश्वविद्यालय का देखा जाए तो संचालन देखा जाए तो किया जाता था, यानी कि प्रबंधन और संचालन का काम कुलपति के अंदर 6 भिक्षुओं के माध्यम से किया जाता था। साथ ही साथ आपको बता दें कि प्रवेश परीक्षा लेने का काम कुलपति के अधीन 4 विद्वान हुआ करते थे। उनके द्वारा एक परिषद जो है विद्यालय में प्रवेश पाने के लिए जो छात्र आते थे उनकी प्रवेश परीक्षा लिया करती थी।
नेक्स्ट देखा जाए, कहा जा रहा है विश्वविद्यालय में बौद्ध शिक्षा के अलावा यहाँ पे और भी विषयों का ज्ञान दिया जाता था, जैसे आपका व्याकरण हो गया, आपका तत्व ज्ञान हो गया, आपका न्याय हो गया, दर्शन हो गया, तंत्र विद्या आदि विषयों का भी यहाँ पे शिक्षा छात्रों को दिया जाता था। और विश्वविद्यालय की व्यवस्था अत्यधिक देखा जाए तो सिस्टमेटिक थी, सुसंगठित थी तथा शिक्षा की समाप्ति पर यहाँ पे छात्रों को उपाधि भी दिया जाता था। बंगाल के शासकों द्वारा छात्र को उपाधि देने का कार्य किया जाता था और विश्वविद्यालय में छात्रों के लिए महत्वपूर्ण पुस्तकें भी उपलब्ध कराई जाती थी तथा छात्रों की जिज्ञासाओं के समाधान के लिए विद्वान आचार्य यहाँ पे हुआ करते थे। तो ये आपके बहुत ही महत्वपूर्ण बिंदु थी जो कि आपके VIKRAMSHILA विश्वविद्यालय से जुड़ा हुआ था। तो हमें लगा कि ये महत्वपूर्ण चीज़ें आपको कम समय में दिया जाए ताकि आपके नेट के एग्जाम के लिए या कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए जो अदर होंगे उसके लिए ये लाभप्रद रहेगा। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। इससे जुड़ा हुआ कोई भी क्वेश्चन आपको अगर लेना है, क्वेश्चन का आंसर आपको लेना है तो क्वेश्चन टाइप करिए कमेंट बॉक्स में, आपको जल्द से जल्द आंसर देने की हम कोशिश करेंगे। तो चलिए जब तक नेक्स्ट वीडियो नहीं लाते हैं, thanks for watching educational channel और आपके दिन बहुत बहुत शुभ हो।